नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. शुरुआत नए सवेरे की हो चुकी है और शुरुआत हमारे आपके मिलन की भी हो चुकी है। इसी क्रम और कड़ी में आने वाले श्राद्ध पक्ष के दौरान आप सबके पितरों की शांति के निमित्त एक छोटे में वृहत आयोजन हम करने गया जी में पहुंच रहे हैं। गया जी वो स्थान होता है जहां पर आप अपने पितरों की शांति के निमित्त उनको तर्पित कर सकते हैं, तृप्त कर सकते हैं, उनका तर्पण कर सकते हैं। पितरों के तर्पण से आने वाली पीढ़ियों को बल मिलता है, उनके सौभाग्य की अभिवृद्धि होती है। आने वाली जो हमारी वंश बेल है, जो हमारे संतान हैं, जो हमारे वंशज हैं, उनकी तृप्ति प्राप्त होती है। तो आप इस कोरोना के कोविड के समय में निकलने की आवश्यकता आपको नहीं है। घर बैठे पूर्ण आयोजन का संपूर्ण फल प्राप्त कर सकते हैं। अधिक और विस्तृत जानकारी के लिए nine three five four six one nine two five zero पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की। पंचांग भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष द्वादशी है, सुबह आठ बज के इक्कीस मिनट तक। इसके बाद त्रयोदशी का आरंभ होगा। मकर राशि में चंद्रमा, उत्तराषाढ़ नक्षत्र रहेगा दोपहर एक इक्यावन तक, फिर श्रवण योग रहेगा सौभाग्य दोपहर एक छप्पन तक, इसके बाद शोभन। तदनुसार दिनांक 30 अगस्त दिन रविवार। राहु काल रविवार को शाम साढ़े चार से छः बजे तक होता है। आप सबको पता है राहु काल में नए और शुभ काम का आरंभ नहीं किया जाता। गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर तीन बजे से चार बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल कहता है जो चाहे आप कर सकते हैं, हर एक काम आपके बनते जाएंगे। मेष से मीन तक अब जानते हैं आज की भविष्यवाणी आपके राशि में, आपके राशिफल में आज का दिन क्या कहता है। शुरुआत मेष राशि से।
मानसिक रूप से थोड़े से परेशान रहेंगे, पढ़ाई में कम मन लगेगा, शिक्षा क्षेत्र में कुछ तरह की तनाव और कोई न कोई परेशानी आज अचानक से आपके समक्ष आ सकती है। व्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं दिखाई देती। बिजनेस के लिए आज आपको बहुत एक्टिव लेकिन रहना पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहन का सुख मिलेगा, नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ स्थितियां उलझ सकती हैं। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कई तरह के तनाव को पैदा करने वाला है। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा, परेशानियों का अंत होगा, संतान का सुख मिलेगा, लेकिन लव लाइफ के लिए आज उलझन बढ़ेगी। लव लाइफ में कोई न कोई आपको आज पिंच करेगा, परेशान करेगा, मतलब टारगेट पे रखेगा। स्वास्थ्य, जुकाम, बुखार, खांसी की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए मेष वालों को आज के दिन को बेहतर करने के लिए? दाहिनी हथेली पर थोड़ा सा गुलाब जल लेकर के अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिएगा। प्रातः स्नान के बाद क्या नहीं करना है, आज बड़ों को पलट के जवाब नहीं देना है। ग्रे कलर शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, मन से बहुत प्रसन्न रहेंगे, मानसिक रूप से शांति रहेगी, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार में कुछ तनाव आ सकता है, बिजनेस में पैसा कहीं ना कहीं फंसेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, प्राइवेट सेक्टर में मुश्किलों से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए एक अच्छा अवसर पैदा करेगा। सरकारी क्षेत्र में अद्भुत समय है। <clears throat> गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ विशेष लाभ के अवसर बनेंगे। सरकारी क्षेत्र में आप पर भरोसा बढ़ेगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से रिस्क लेना भारी पड़ेगा। बिजनेस में पैसा कहीं निवेश नहीं करना है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, संतान का सुख मिलेगा। पुरानी समस्याओं का समाधान आप खुद पति पत्नी मिल करके निकालेंगे। लव लाइफ की स्थिति को थोड़ा सा हिला हुआ पाएंगे। लव लाइफ में अकस्मात किसी तरह के तनाव से माहौल थोड़ा सा गमगीन होगा। स्वास्थ्य का मसला आज अच्छा रहेगा, दवाइयाँ सूट करेंगी, परेशानियों का अंत होगा। उपाय क्या करना चाहिए आज वृषभ राशि वालों को? गौ माता को आज कुछ खाने को दें, आप रोटी दे सकते हैं, हरा चारा दे सकते हैं। क्या नहीं करना है, छोटे बच्चों से उलझना नहीं है आज। हरा रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तीस अगस्त मिथुन राशि, मन थोड़ा सा आपका बेचैन रहेगा आज, पढ़ाई में मन कम लगेगा, कोई पुरानी समस्या के बाहर आने से परेशानी बढ़ जाएगी।
व्यापार बेहतरीन है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, व्यापारिक नुकसान से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ परेशानियां रहेंगी, प्राइवेट सेक्टर को लेकर के थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है, लेन देन को लेकर के सतर्क रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र में दिन अच्छा बीतेगा, पैसे की किल्लत दूर होगी, संतान का सुख मिलेगा। दाम्पत्य जीवन वालों को आज बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। मिथुन राशि दिनांक 30 अगस्त, लव लाइफ की स्थिति उलझन भरी है। लव लाइफ में किसी न किसी व्यक्ति के कारण आज शर्मिंदा होना पड़ सकता है। स्वास्थ्य का मसला आज आंखों की तकलीफ, बैक की प्रॉब्लम, शुगर थोड़ा सा बढ़ सकता है। मिथुन राशि के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए आज? आज आप सबको किसी जरूरतमंद को कुछ मिष्ठान देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? दूसरे के काम में हस्तक्षेप आज नहीं करना है। स्लेटी रंग शुभ है, छियासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, किसी बाहरी व्यक्ति के हस्तक्षेप से शिक्षा में प्रभाव पड़ रहा है, पढ़ाई आज कम हो पाएगी, शिक्षा में कोई न कोई दोष दुराव दिखाई देता है। व्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में तनाव खत्म होगा, व्यापारिक दृष्टिकोण से लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों को सोच समझ करके कदम बढ़ाना होगा। प्राइवेट सेक्टर में किसी न किसी तरह की बड़ी मुश्किल आ सकती है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए आज प्रमोशन के चांसेस हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी मित्र की मदद से कुछ बड़ा बिगड़ा हुआ काम बन जाएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है आज। आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए बैठ सकते हैं, मीटिंग कर सकते हैं। संतान सुख का लाभ दिखाई देता है। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल होगी, एक दूसरे के प्रति अविश्वास बढ़ सकता है। लव लाइफ में आज कुछ तनाव बढ़ेगा। कर्क राशि के लिए स्वास्थ्य का मामला बहुत अच्छा रहेगा, हेल्थ में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य को लेकर के कदम बढ़ाइएगा, अवसर आपको अच्छे मिलेंगे। कर्क राशि के लिए उपाय क्या करना है? आज कच्चा दूध का दान किसी जरूरतमंद को करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है कर्क वालों को? दूसरों की क्षमता को कम मत आंकिएगा। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत 61। सिंह राशि, अकस्मात थोड़ा बहुत पारिवारिक समस्याओं के कारण शिक्षा में प्रभाव पड़ेगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक नुकसान से अपने आप बाहर आ जाएंगे आप। व्यापार में बड़ा रिस्क लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज वाहन का सुख मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ी उपलब्धि आपको मिलने जा रही है।
प्राइवेट सेक्टर में किसी दोस्त के कारण एक अच्छा जंप आपको मिलेगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए आज कुछ तनाव की स्थिति दिखाई दे रही है। सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन आपका बहुत उत्तम रहेगा। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। आज मन से बहुत प्रसन्न रहेंगे आप। लव लाइफ के लिए थोड़ा बहुत उलझन बढ़ रहा है। लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है, सतर्क रहने की आवश्यकता है। दूसरों के काम में हस्तक्षेप कम करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ आज बढ़ सकती है। सांस लेने में कुछ दिक्कत हो सकती है। किसी पुरानी बीमारी के जागृत होने से भी आप परेशान रहेंगे। सिंह राशि के लिए उपाय क्या करना चाहिए आज? माँ दुर्गा का ध्यान करिए आज। ओम दुम दुर्गायै नमः, इस दुर्गा मंत्र का जाप करें। क्या नहीं करना है आज सिंह राशि वालों को? ब्लैक कलर नहीं पहनना है। स्लेटी रंग की शुभता है आज। अड़तालीस प्रतिशत का भाग्य साथ दे रहा है। कन्या राशि, बहुत अच्छा दिन रहेगा। पढ़ाई में किसी तरह का दोष दुराव नहीं आएगा। शिक्षा में कुछ उन्नति के संकेत हैं। रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। व्यापार अच्छा चलेगा। बिजनेस में बाहर से कोई खुशखबरी मिलेगी। मित्रों का सानिध्य रहेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज वाहन का सुख मिलेगा। शादी की बात फाइनल हो सकती है। सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किलें आ रही हैं। तनाव बढ़ता दिखाई देता है गवर्नमेंट सेक्टर के लिए। आज का दिन दाम्पत्य जीवन में कुछ विशेष स्थिति को प्राप्त करने का है। मानसिक शांति मिलेगी। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। किसी तरह के दोष से बाहर आएंगे। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डावाडोल होगी दोपहर तक। दोपहर के बाद परिस्थितियों को अपने पक्ष में पाएंगे। कन्या राशि वालों के लिए स्वास्थ्य का मामला, आंखों की तकलीफ, जुकाम बुखार परेशान कर रहा है। थोड़ा बहुत स्किन प्रॉब्लम भी आज हो सकता है। कन्या राशि के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए? अगर आपकी राशि कन्या है तो आज हरी सब्जी किसी जरूरतमंद को देना शुभ रहेगा। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। बैंगनी रंग शुभ है। पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, दिनांक 30 अगस्त, दिन रविवार। शिक्षा में अच्छे अवसर मिलेंगे आज। पढ़ाई में मन लगेगा। शिक्षा क्षेत्र में आ रही बाधाओं से बाहर आएंगे। मित्रों का सानिध्य रहेगा। व्यापार अच्छा चलेगा। बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक नुकसान से बाहर आ जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर में मुश्किलें आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। नई नौकरी के लिए तलाश रुक जाइएगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए आज वाहन का सुख और पैसे का सुख दोनों मिल रहा है। दाम्पत्य जीवन की स्थिति आज सुधार की तरफ है। मित्रों का सानिध्य रहेगा। परेशानियों का अंत होगा।
तुला राशि, लव लाइफ, सोच समझ करके निर्णय लेना होगा। बहुत ज़्यादा सोचना, बहुत ज़्यादा समझना, ये आपके लिए आज लव लाइफ के लिए अनिवार्य अंग रहेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए बताएंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज तुला राशि वालों को हार्ट की प्रॉब्लम और शुगर किडनी की दिक्कत हो सकती है। तुला राशि के लिए प्रयोग के तौर पर आज भगवान गणेश का ध्यान करना है। ओम गं गणपतये नमः। क्या नहीं करना है तुला वालों को? आज ज़्यादा उतावलापन नहीं दिखाना है। बादामी रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, शिक्षा के लिए आज उत्तम समय है। पढ़ाई के लिए बड़े अवसर मिलेंगे। शिक्षा क्षेत्र में ऊंचाई छू सकते हैं। जुकाम बढ़ गया आज थोड़ा सा। वृश्चिक राशि वालों के लिए व्यापार में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। पैसा ज़्यादा नहीं लगाना है, पार्टनरशिप पे टिक जाइएगा। वृश्चिक राशि, प्राइवेट सेक्टर के लिए आज नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ उलझने बढ़ेंगी। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छा नहीं है। गवर्नमेंट सेक्टर में तनाव बढ़ सकता है। सरकारी क्षेत्र को लेकर के थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है। दाम्पत्य जीवन में कुछ विशेष उपलब्धि आज होगी। पति पत्नी के बीच तनाव खत्म होगा। वृश्चिक राशि, स्वास्थ्य को लेकर के आपको कहीं से भी परेशान नहीं होना है। लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सा तनाव हो सकता है। लव लाइफ में आज उलझन बढ़ेगी, एक दूसरे के प्रति अविश्वास बढ़ेगा, एक दूसरे को आप कम समझ पाएंगे। स्वास्थ्य, आंख, स्किन, बुखार आदि हो सकता है। उपाय क्या करना चाहिए आज? आज किसी जरूरतमंद को खाने की कोई वस्तु उपहार स्वरूप दीजिएगा। क्या नहीं करना है? झूठी कस्में नहीं खानी है आज। लाल रंग शुभ, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, दिनांक 30 अगस्त, दिन रविवार। पढ़ाई के मामले में दिन अच्छा रहेगा। मांगलिक चीज़ों में व्यस्त रहेंगे, खूब मन लगेगा पढ़ने में। व्यापार बेहतरीन, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, व्यापारिक नुकसान से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर में कुछ विशेष उपलब्धियां मिलेंगी आपको, जैसे प्रमोशन हो सकता है, वाहन का सुख मिल सकता है। आज का दिन सरकारी क्षेत्र वालों के लिए थोड़ा सा मेहनत कष्ट लग रहा है, मेहनत बहुत करना पड़ेगा। आज वर्क लोड बढ़ रहा है।
दाम्पत्य जीवन सुधार की तरफ है, परेशानियों का अंत होगा। समझदारी से काम करेंगे, कुछ विशेष उपलब्धियां मिलेंगी। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डावाडोल है। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। अस्थिरता रहेगी। लव लाइफ में कुछ परेशानी अपने आप बढ़ रही है। स्वास्थ्य का मामला बिल्कुल ठीक है, स्वास्थ्य में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। हेल्थ वाइज एकदम से आप प्रसन्नचित्त रहेंगे। धनु राशि के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए? आज तीन पौधों में जल दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज काला रंग नहीं पहनना, पीले रंग की शुभता है। सड़सठ प्रतिशत का भाग्य। मकर राशि, शिक्षा में पूर्णता आएगी। शिक्षा क्षेत्र में कुछ विशेष उपलब्धियां मिलेंगी। आज टीचर्स प्रसन्न रहेंगे। व्यापार अच्छा चलेगा। बिजनेस में दिक्कतों का निस्तारण हो जाएगा, परेशानियों का अंत हो जाएगा। मकर राशि के लिए कुछ विशेष उपलब्धियां आपको मिलेंगी। दाम्पत्य जीवन आपका हर प्रकार से शुभ है। दाम्पत्य जीवन में किसी तरह का दुराव नहीं आएगा। दाम्पत्य जीवन में कुछ विशेष लाभ के अवसर बनेंगे। दाम्पत्य जीवन को लेकर के सजग रहिएगा। लव लाइफ की स्थिति सुधर सुधर रही है। लव लाइफ में किसी तरह का दिक्कत नहीं, शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य का मामला आज थोड़ा सा उल्टा पड़ेगा। स्वास्थ्य में कुछ परेशानी आएगी। सर्जरी आदि की नौबत आ सकती है। जुकाम बुखार भी परेशान करेगा। मकर राशि के लिए उपाय क्या करना चाहिए आज? आज उड़द का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? सलाह मत दीजिएगा किसी को। काला रंग शुभ है। तिरसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, दिन मंगलकारी है भैया, परेशानियों का अंत हो रहा है। मानसिक शांति मिलेगी, पढ़ाई खूब करेंगे। व्यापार में आ रही बाधाएं दूर होंगी। कोई दोस्त मददगार साबित होगा। बिजनेस में कोई तनाव नहीं है। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ मुश्किलें थी, उसका भी आज निस्तारण हो जाएगा। दोपहर के बाद प्रमोशन आदि की खुशखबरी मिल सकती है। सरकारी क्षेत्र में आज का दिन जबरदस्त उछाल देगा। बॉस खूब खुश रहेंगे। वाहन का सुख मिलेगा। व्यापार के लिए थोड़ी सी मुश्किल आ रही है। बिजनेस आज बहुत अच्छा नहीं है। व्यापार में कुछ परेशानियां बढ़ रही हैं। लास्ट में सरकारी क्षेत्र के बाद व्यापार अलग से समझ लीजिएगा। आपके लिए सब कुछ बहुत आसान सा नहीं है। लव लाइफ की स्थिति सुधर सकती है। दोपहर के बाद सावधानी के साथ कदम बढ़ाइएगा। शादी की चर्चा कर लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में <clears throat> कुछ आंखों की तकलीफ, माइग्रेन की समस्या, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है?
शिव का ध्यान करिए। ओम नमः शिवाय। भगवान भोलेनाथ शुभता प्रदान करें, सद्बुद्धि दे। क्या नहीं करना है आज? उधार नहीं देना है। नीला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मीन राशि, कुछ तनाव अपने आप होगा, कुछ अशांत रहेंगे मन से, बहुत अच्छा नहीं है। पढ़ाई प्रभावित हो रही है आज। व्यापार अच्छा चल रहा है, पार्टनरशिप टिक जाएगी, रुके धन की प्राप्ति होगी। प्राइवेट सेक्टर में बॉस के साथ, एचआर के साथ कुछ बहस हो सकता है। किसी पुरानी समस्या पर आप दोनों में टकराव आ जाएगा। प्राइवेट सेक्टर सोचना समझना पड़ेगा थोड़ा। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख मिलेगा, शादी की बात फाइनल हो सकती है। दाम्पत्य जीवन में आज बेहतर रहेगा, कुछ पुरानी समस्याओं का हल निकल आएगा, तनाव खत्म होगा। स्वास्थ्य बताएंगे, लव लाइफ की स्थिति सुधर रही है, लव लाइफ में किसी तरह का उलझन नहीं है, ऊंचाई अपने आप प्राप्त करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए आज? आटा, गेहूं का आटा कहीं दान करिएगा। क्या नहीं करना है? जानबूझ करके खुद को कम मत आंकिएगा। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत 55, 55। तो बढ़े आगे भाग्याक्षर की तरफ, लेकिन जानकारी ये भी दे देते हैं कि आप घर बैठे इस श्राद्ध में अपने पितरों के तर्पण के लिए संपर्क कर सकते हैं। Nine three five four six one nine two five zero पर आप कॉल या व्हाट्सएप करें और अपने पितरों के लिए समय बुक कर लीजिए, स्थान बुक कर लीजिए। आप, आपके पितर प्रतीक्षारत रहेंगे। अगर आपने अब तक पिंडदान नहीं किया है, विलक्षण अवसर है। शुरुआत करते हैं आज के भाग्याक्षर की। मेष राक्षर वृषभ ब, मिथुन राक्षर कर्क या, सिंह स अक्षर कन्या म, तुला वा अक्षर वृश्चिक भ, धनु का अक्षर मकर ला, कुंभ खा अक्षर मीन हा। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर हैं जिन्हें सादे चौक और कागज पर लाल रंग की इंक से लिख के रखना होता है। चलते चलते आज की सक्सेस की, दाहिने हाथ की छोटी उंगली से मस्तक छूना है और ओम का जाप करना है। शुभकामनाएं आपके परम पावन दिन की। 9 सितंबर तक आप हमसे गाजियाबाद में मुलाकात भी कर सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। अनुमति देंगे। नमस्कार, श्री राधे।